बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to tanis kitchen. आज मैं आपके लिए एक बहुत ज़बरदस्त सी रेमेडी लेके आई हूँ। अगर आपके सर में दर्द रहता है, कमर में दर्द या आपको नज़र का मसला है तो ये वीडियो आप ही के लिए, स्किप किए बिना वीडियो को पूरा देखिएगा। बिस्मिल्लाह करके रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए। काजू यहाँ पर मैंने लिए हैं एक चौथाई कप, बादाम मैंने लिए एक चौथाई कप, मिश्री एक चौथाई कप जितनी, सौंफ मैंने लिए एक चौथाई कप, मखाना मैंने लिया एक कप, भुने हुए काले चने लेंगे एक कप, ये छिलके वाले भी मिल जाएं तो कोई मसला नहीं। इसके बाद लेंगे जो चारों मगज़ होते हैं एक चौथाई कप। अब इन तमाम चीज़ों को रोस्ट कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए मखाना मैंने कढ़ाई में डाल लिया, इसमें एक खाने का चम्मच देसी घी डालेंगे और इसे अच्छे से क्रिस्पी होने तक रोस्ट कर लेंगे। यहाँ पर ये क्रंची हो चुका है, इसे निकाल कर ठंडा कर लेते हैं। अब इसमें डालेंगे सौंफ एक चौथाई कप, इसे भी थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं एक से दो मिनट के लिए। ऐसे ही बाकी की तमाम चीज़ें भी हम रोस्ट कर लेंगे, इन्हें घी के बगैर रोस्ट करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया करें, इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है, मैं आपके लिए और ज़्यादा अच्छी अच्छी वीडियोज़ लेके आऊँगी। यहाँ पर मैंने बादाम ऐड कर दिए हैं, बादाम को भी एक से दो मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे और काजू को भी ऐसे ही हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। तमाम चीज़ों को रोस्ट करके निकालते जाएंगे और इन्हें थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। अब मिक्सी में मैंने मखाना डाल लिया, इसे पीस लेते हैं। सारी चीज़ों को बारी बारी करके ऐसे ही पीस लेंगे। यहाँ पर मैंने मखाना पीस के ऐड कर दिया, बादाम भी पीस लिए हैं। अब जो भुने हुए चने थे उन्हें भी मैंने छिलके के साथ ही ऐसे ही पीस लिया था, छिलके जो बिल्कुल इसमें मिक्स हो जाएंगे। अब इसमें काजू भी पीस के डाल दिए, सौंफ थी वो भी हमने पीस ली है और जो चारों मगज़ थे उन्हें थोड़ा सा मोटा करके पीस लेंगे। जो मिश्री थी उसे मैंने पहले कूट लिया था, इसके बाद इसे पीस लेंगे। पीसने के बाद ये तकरीबन वन थर्ड कप जितनी हो गई थी। अब इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जी मिक्स करने के बाद चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अब जी मैंने एक पैन में लिया देसी घी वन थर्ड कप जितना, जो तमाम खुश्क चीज़ें थी वो इसमें शामिल कर देंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से घी के साथ मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को मैंने मीडियम टू लो के ऊपर रखा हुआ है, वरना ये नीचे से जलने लग जाएगी। घी अगर आपको कम लगे तो थोड़ा सा और शामिल कर सकते हैं अपने हिसाब से आप। इस रेसिपी में जितनी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। मखाना तो वैसे ही फुल ऑफ कैल्शियम होता है जो हड्डियों को मजबूत करता है। Panjiri जो है बनकर तैयार हो चुकी है। आप इसे रूम टेम्परेचर के ऊपर स्टोर करेंगे और रात को सोने से पहले एक कप नीम गर्म दूध के साथ दो खाने के चम्मच लेंगे और एक महीने में आपको इसके रिजल्ट्स मिल जाएंगे। वीडियो अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब करते मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।